EXAM21 के प्लेटफॉर्म पर आपका welcome है। इस सेशन में हम लोग RO/ARO 2023 यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के एग्जाम के लिए सामान्य हिंदी के टॉपिक विलोम शब्द पर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो आइए शब्द विलोम के इस टॉपिक को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और शब्द विलोम का टॉपिक इंड होने के बाद, समाप्त होने के बाद फिर हम लोग अगले टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। तो आइए इस सेशन के प्रश्नों को हम लोग प्रारंभ करते हैं। इस सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न संख्या 148। 148 क्वेश्चंस के ऊपर के प्रश्नों को हम लोग डिस्कस कर चुके हैं और आप लोग उन प्रश्नों को अवश्य देख लीजिएगा। अब यहाँ से हम लोग प्रश्न संख्या 148 से प्रारंभ करते हैं। ओके, और यह क्वेश्चन सब इंपॉर्टेंट है, सारे पूर्वावलोकन है, एग्जाम में पूछे गए हैं और इसलिए यह आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो प्रश्न संख्या 148, प्रश्न कह रहा है अपेक्षा का विलोम है। अपेक्षा का विलोम क्या होगा? ऑप्शन ए उपेक्षा, ऑप्शन बी अनुपेक्षा, ऑप्शन सी सापेक्षता और ऑप्शन डी परिप्रेक्ष्य। इसका सही आंसर होगा ए, अपेक्षा का उपेक्षा होता है। ओके, इसकी व्याख्या भी हम लोग देख लेते हैं। अपेक्षा का विलोम उपेक्षा एवं अनपेक्षा होगा, लेकिन अनुपेक्षा नहीं होगा, ध्यान रखना है। सापेक्षता का विलोम निरपेक्षता होता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 149, आवृत्ति का विलोम। आवृत्ति का विलोम अनावृत्ति होता है, इसका सही आंसर सी होगा। ओके, ऑप्शन ए कह रहा है अनादृत, अनादृत नहीं होता है। ऑप्शन बी कह रहा है आवरण, आवरण भी नहीं होता है। ऑप्शन डी कह रहा है अनासक्त, अनासक्त भी नहीं होता है। इसकी व्याख्या भी हम लोग देख लेते हैं। आवृत का विलोम अनावृत्ति है, आदृत का विलोम अनादृत होता है, आसक्त का विलोम अनासक्त होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 150, उपचय का विलोम होगा। तो उपचय का विलोम ऑप्शन ए है अपचय, ऑप्शन बी अवनत, ऑप्शन सी रोपण, ऑप्शन डी अनुर्वर। इसका सही आंसर ए होगा। अपचय का विलोम, उपचय का विलोम अपचय होता है। ओके, और रोपण का उन्मूलन होता है और अवनत, उन्नत तथा रोपण उन्मूलन का विलोम है। अनुर्वर उर्वर का विलोम है, यहाँ पर व्याख्या में भी अनुर्वर उर्वर का विलोम होता है। ओके, अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ इक्यावन, जागृत। जागृत का विलोम क्या होगा? आगे के प्रश्नों में भी हम लोग देख चुके हैं कि जागृत का विलोम सुप्त होता है। इसका सही आंसर सी होगा। और जागरण का निद्रा होता है, जागृत का सुषुप्ति होता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ बावन, भ्रांत का विलोम। भ्रांत का विलोम ऑप्शन ए निभ्रांत होता है, ओके। विश्रांत नहीं होता है, दुखांत नहीं होता है, शांत नहीं होता है। यहाँ पर व्याख्या भी देख लेते हैं हम लोग। भ्रांत का विलोम निभ्रांत होता है, विश्रांत का विलोम श्रांत होता है, दुखांत का विलोम सुखांत होता है, शांत का विलोम अशांत होता है। प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ तिरपन, अथ का विलोम शब्द है। अथ का विलोम शब्द ऑप्शन ए अथक, ऑप्शन बी पृथक, ऑप्शन सी इति एंड ऑप्शन डी अति। इसका सही आंसर होगा सी इति होता है। अथ का विलोम शब्द इति होता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ चौवन, इति का विलोम है। तो इति का विलोम अभी ऊपर वाले प्रश्न में ही हम लोग देखे हैं, इसका सही आंसर क्या होगा? सी होगा, अथ होगा। इति का पूर्ण नहीं होता होगा, ओके। बी समाप्त है यह भी नहीं होगा, डी खत्म यह भी नहीं होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ पचपन, अभिज्ञ का विलोम। अभिज्ञ का विलोम ऑप्शन ए अज्ञ, ऑप्शन बी तज्ञ, ऑप्शन सी प्रज्ञ, ऑप्शन डी चतुर। इसका सही आंसर ए होगा, अभिज्ञ का अज्ञ होता है। इसका व्याख्या भी हम लोग देख लेते हैं। व्याख्या कर रहा है अभिज्ञ का विलोम अज्ञ, जबकि विज्ञ एवं प्रज्ञ अज्ञ के विलोम है, ओके। यानी विज्ञ एवं प्रज्ञ अज्ञ के विलोम है। चतुर्थ, चतुर का अर्थ चालाक होता है, अभिज्ञ का विलोम अनभिज्ञ होता है। अभिज्ञ का विलोम विकल्पों में अभिज्ञ भी हो सकता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ छप्पन, अज्ञ का विलोम शब्द है। अज्ञ का विलोम शब्द अभी हम लोग व्याख्या में देखे हैं, इसका सही आंसर होगा ए विज्ञ। अज्ञ का विज्ञ। ऑप्शन बी करा यज्ञ, यज्ञ होगा नहीं। डी करा अनज्ञ, यह भी नहीं होगा। ऑप्शन सी करा सर्वज्ञ, यह भी नहीं होगा।
अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ संतावन, अनभिज्ञ का विलोम शब्द है। ऑप्शन ए विज्ञ, ऑप्शन बी अभिज्ञ, ऑप्शन सी अज्ञ और ऑप्शन डी अभिज्ञ। इसका सही आंसर होगा अभिज्ञ। अनभिज्ञ का विलोम अभिज्ञ। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ अंठावन, अनभिज्ञ का विलोम है। अभी हम लोग ऊपर के प्रश्नों में देखे हैं, इसका सही आंसर सी होगा, अभिज्ञ होगा। अनभिज्ञ का अभिज्ञ होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ उनसठ, विज्ञ का विलोम है, यह भी प्रश्न रिपीट हो रहा है, तो इसका सही आंसर होगा बी, अज्ञ, विज्ञ का अज्ञ। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ साठ, सौम्य शब्द का विलोम है। सौम्य शब्द का विलोम ऑप्शन ए सौभाग्य, ऑप्शन बी उग्र, ऑप्शन सी शत्रु, ऑप्शन डी दुराश। इसका सही आंसर होगा बी, उग्र होगा। सौम्य का शब्द का विलोम उग्र होता है। व्याख्या भी हम लोग देख लेते हैं। सौम्य का विलोम उग्र होता है, दुर्भाग्य का विलोम सौभाग्य होता है, मित्र का शत्रु होता है, दुराशय का सदाशय विलोम होता है, सदाशय, ओके, दुराशय और सदाशय का विलोम है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ इकसठ, कृतज्ञ का विलोम। कृतज्ञ का विलोम ऑप्शन ए है अकृतज्ञ, ऑप्शन बी संवेदनहीन, ऑप्शन सी कृतघ्न, ऑप्शन डी जड़। इसका सही आंसर होगा सी, कृतघ्न होता है। कृतज्ञ का विलोम कृतघ्न। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ बासठ, कृतज्ञ का विलोम। अब यह प्रश्न फिर रिपीट हुआ है। ऑप्शन ए है कृपण, ऑप्शन बी कुतर्क, ऑप्शन सी कृतघ्न, ऑप्शन डी कृत कृतकार्य। इसका सही आंसर सी होगा, कृतघ्न होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ तिरसठ, संकीर्ण का विलोम है। तो संकीर्ण का विलोम विस्तीर्ण होता है। अब इसमें देखा जाए विस्तीर्ण किस ऑप्शन में है, ए जो है संक्षेप कह रहा है, ये नहीं होगा, बी विस्तार है, इसके बाद सी विकीर्ण है और डी विस्तीर्ण। इसका सही आंसर डी होगा, विस्तीर्ण होगा। ओके, अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ चौसठ, अनुरक्ति का विलोम है। अनुरक्ति का विलोम विरक्ति होता है। ओके, तो इसका सही आंसर बी होगा, अनुरक्ति का विलोम विरक्ति होता है। ऑप्शन ए करा विराग, विराग नहीं होगा, ऑप्शन सी तिरोभाव नहीं होगा, ऑप्शन डी संसक्ति यह भी नहीं होगा।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ पैंसठ, अनुरक्ति का विपरीतार्थक शब्द है। तो अनुरक्ति का विपरीतार्थक शब्द अभी हम लोग ऊपर के प्रश्नों में देखे हैं, तो इसका सही आंसर सी होगा, विरक्ति होगा। ओके, आसक्ति नहीं होगा, प्रशस्ति नहीं हो तो होगा, प्रकृति नहीं होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ छाछठ, अनुराग का विलोम है। अनुराग का विलोम ऑप्शन ए है राग, ऑप्शन बी विराग, ऑप्शन सी प्रेम, ऑप्शन डी द्वेष। इसका सही आंसर होगा बी विराग। अनुराग का विलोम विराग होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ सड़सठ, अनुरक्त का विलोम है। अनुरक्त का विलोम विरक्त होता है। अभी हम लोग ऊपर के प्रश्नों में देखें, इसका सही आंसर होगा सी। आसक्त नहीं होगा, प्रेम नहीं होगा, विगत नहीं होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ अड़सठ, सापेक्ष का विलोम शब्द है। सापेक्ष का विलोम शब्द ऑप्शन ए है असापेक्ष, ऑप्शन बी निष्पक्ष, ऑप्शन सी निरपेक्ष, ऑप्शन डी आपेक्ष। इसका सही आंसर होगा सी निरपेक्ष। सापेक्ष का विलोम शब्द निरपेक्ष होता है। यहाँ पर कुछ शब्द विलोम दिए गए हैं, इनको भी हम लोग देख लेते हैं। अंधेरा का उजाला होता है, अच्छा का बुरा होता है, आग का पानी होता है, इंसान का हैवान होता है, आधा का पूरा होता है। अगला प्रश्न है 169 प्रश्न संख्या, प्रश्न कह रहा है विग्रह का विलोम। तो विग्रह का विलोम क्या होगा? ऑप्शन ए संधि, ऑप्शन बी अविग्रह, ऑप्शन सी आग्रह, ऑप्शन डी ग्रहण। इसका सही आंसर ए होगा, विग्रह का संधि होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 170, समास का विलोम नहीं है। यहाँ पर ध्यान रखना, समास का विलोम नहीं है पूछ रहा है, तो समास का व्यास होता है, सही है, ये तो सही है, समास का व्यास होता है। बी कह रहा है विग्रह, यह भी सही है। ऑप्शन डी कह रहा है खंड, यह भी सही है। ऑप्शन सी कह रहा है संग्रह, संग्रह नहीं होता है, समास का विलोम संग्रह नहीं होता है, व्यास होता है, विग्रह होता है, खंड होता है।
अगला प्रश्न है, संधि का विलोम शब्द है। तो संधि का विलोम शब्द जो होता है विग्रह होता है। इसमें ऑप्शन में देखा जाए विग्रह किसमें है, ए कह रहा है उपसंधि नहीं होगा, बी शत्रुता नहीं होगा, सी विग्रह, यही सही आंसर सी होगा, डी कह रहा है वैमनस्य, यह भी नहीं होगा। व्याख्या क्या कह रहा है, संधि का विलोम शब्द विग्रह है, शत्रुता मित्रता यानी शत्रु का मित्र होता है इसलिए शत्रुता का मित्रता होता है, वैमनस्य का सौमनस्य होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ बहत्तर, निम्नलिखित में कौन सा विलोम युग्म त्रुटि त्रुटिपूर्ण है? तो त्रुटिपूर्ण है इसको हमें देखना है। ऑप्शन ए है अपेक्षा उपेक्षा, ऑप्शन बी अग्रज अनुज, ऑप्शन सी उन्नत अवगत, ऑप्शन डी आदान प्रदान। तो इसमें जो सही आंसर होगा वह सी होगा। कह रहा है कि त्रुटिपूर्ण है तो यही त्रुटिपूर्ण है। अपेक्षा का उपेक्षा होता है यह सही है, अग्रज का अनुज होता है यह भी सही है, आदान का प्रदान होता है, विलोम शब्द यह भी सही है, उन्नत का अवगत नहीं होता है, इसलिए इसका जो त्रुटिपूर्ण ऑप्शन है वह सी है। यहाँ पर कुछ शब्द विलोम दिया गया है, इसको भी देख लेते हैं हम लोग। इधर का उधर होता है, उत्तर का दक्षिण होता है, उल्टा का सीधा होता है, एड़ी का चोटी होता है, खरा का खोटा होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ तिहत्तर, अवनत का विलोम है। अवनत का विलोम क्या होगा? ऑप्शन ए कह रहा है अवनगत, ऑप्शन बी उन्नत, ऑप्शन सी नत, ऑप्शन डी नवत। इसका सही आंसर बी होगा, उन्नत। अवनत का उन्नत होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ चौहत्तर, साधु का विलोम शब्द है। साधु का विलोम शब्द असाधु होता है। ऑप्शन ए कह रहा है साधुनी, यह नहीं होगा। ऑप्शन बी सन्यासिनी, यह भी नहीं होगा। ऑप्शन सी साध्वी, यह भी नहीं होगा। ऑप्शन डी असाधु, इसका सही आंसर डी होगा, असाधु। साधुनी, सन्यासिनी, साध्वी, ये पर्यायवाची तीनों शब्द है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ पचहत्तर, पुष्ट शब्द का विलोम है। पुष्ट शब्द का विलोम क्या होगा? ऑप्शन ए क्षीण, ऑप्शन बी दुष्ट, ऑप्शन सी पुरस्कार, ऑप्शन डी प्रकृति। इसका सही आंसर ए होगा, पुष्ट का शब्द विलोम क्षीण होता है।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ छिहत्तर, गुण शब्द का विलोम है। गुण का दोष होता है तो इसका सही आंसर ए ही होगा। और बी कह रहा है गुण, गुण नहीं होगा। ऑप्शन सी कह रहा है गुड़ा, यह भी नहीं होगा। ऑप्शन डी गृहस्थ, यह भी नहीं होगा। यहाँ पर हम लोग व्याख्या देख लेते हैं तो व्याख्या में गुड़ एक खाद्य सामग्री है, जबकि गुणा विलोम भाग होता है और गृहस्थ का विलोम संन्यासी होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 177, संजोग शब्द का विलोम है। तो संजोग शब्द का जो विलोम होता है वियोग, तो इसमें ऑप्शन ए कह रहा है दुर्योग, यह नहीं होगा। ऑप्शन बी वियोग, इसका सही आंसर बी होगा, वियोग होगा। ऑप्शन सी सहयोग, यह भी नहीं होगा। ऑप्शन डी कुयोग, यह भी नहीं होगा। संजोग का जो शब्द विलोम होता है या विलोम शब्द होता है वह वियोग होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 178, संजोग का विलोम। तो अभी हम लोग ऊपर के भी प्रश्न में देखे हैं, संजोग का वियोग होता है, यानी प्रश्न ऑप्शन दो सही होगा। आ ए कह रहा है अयोग, यह नहीं होगा। ऑप्शन सी विरह, यह भी नहीं होगा। ऑप्शन डी योगहीन, यह भी नहीं होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ उन्यासी, नीचे दिए गए शब्द युग में कौन सा त्रुटिपूर्ण है? तो कौन सा त्रुटिपूर्ण है यानी गलत है, उसको हम लोग देखना है। ऑप्शन ए कह रहा है अनुग्रह आग्रह, ऑप्शन बी है अनंत शांत, ऑप्शन सी है जड़ का चेतन, ऑप्शन डी है आकृष्ट का विकृष्ट। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो डी कह रहा है आकृष्ट का विकृष्ट, यह तो सही है। सी है जड़ का चेतन, यह भी सही है। ऑप्शन बी कह रहा है अनंत का शांत, यह भी सही है। ऑप्शन ए है अनुग्रह का आग्रह, यही सही नहीं है, ये गलत है। ओके, व्याख्या में भी हम लोग देख लेते हैं। अनुग्रह का जो विलोम होता है आग्रह नहीं है, अनुग्रह का अर्थ कृपा होता है जिसका विलोम विग्रह होता है, तो अनुग्रह का विलोम विग्रह होगा। ओके, और सब सही विलोम है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 180, आकलन शब्द का विलोम है। आकलन शब्द का जो विलोम होता है वह विकलन होता है। तो इसमें पहला ऑप्शन जो है ए, यही सही है, विकलन कह रहा है। ऑप्शन बी कह रहा है संकलन, यह नहीं सही होगा। ऑप्शन सी है समाकलन, यह भी सही नहीं होगा। ऑप्शन डी कह रहा है प्राकलन, यह भी सही नहीं होगा। ओके, अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ इक्यासी, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है, यानी कौन सा गलत है? ऑप्शन ए है क्षर अक्षर, ऑप्शन बी समास व्यास, ऑप्शन बी सी स्वल्पायु चिरायु, ऑप्शन डी आहार विहार। तो इसका सही आंसर इसमें जो होगा डी होगा, त्रुटिपूर्ण आहार विहार है। ओके, क्योंकि क्षर का अक्षर होता है, समास का व्यास होता है, स्वल्पायु का चिरायु होता है और आहार का विहार नहीं होता है। यहाँ पर व्याख्या भी हम लोग देख लेते हैं। स्वल्पायु, स्वल्पायु का अल्पायु होता है, अतः इसका विलोम चिरायु होगा। और स्वल्पायु की तरह एक अन्य शब्द है परिमितायु, चिरायु की ही भांति अन्य शब्द है पूर्णायु, शतायु, स्थिरायु आदि भी। ध्यान रखना होगा कि परीक्षा में प्रश्नों में सटीक विलोम से थोड़ा हटकर भी शब्दों का प्रयोग होता है। ओके, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ बयासी, निम्नलिखित में कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है? तो त्रुटिपूर्ण हमको देखना है। ऑप्शन ए है आमिष सामिष, ऑप्शन बी आधार आधे, ऑप्शन सी विनत उद्धत और ऑप्शन डी विपत्ति संपत्ति। तो इसका त्रुटिपूर्ण जो शब्द है ऑप्शन ए आमिष और सामिष। ओके, जबकि आधार आधेय ये सही है और ऑप्शन सी कह रहा है विनत का उद्धत ये भी सही है, विपत्ति का संपत्ति यह भी सही है। व्याख्या भी इसका हम लोग देख लेते हैं। व्याख्या कर रहा है आमिष सामिष दोनों शब्दों का विलोम निरामिष होता है। आमिष का भी निरामिष होता है और सामिष का भी निरामिष होता है। ओके, इसलिए दोनों पर्यायवाची शब्द हैं। अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ तिरासी, विलोम की दृष्टि से एक युग्म अशुद्ध है, कौन सा युग्म अशुद्ध है? ऑप्शन ए है आयात निर्यात, ऑप्शन बी दृश्य अदृश्य, ऑप्शन सी प्रत्यक्ष परोक्ष, ऑप्शन डी आमिष सामिष। तो यहाँ पर भी डी ही गलत होगा, आमिष सामिष, क्योंकि ऑप्शन ए करा आयात निर्यात, आयात का निर्यात होता है, दृश्य का अदृश्य विलोम होता है, शब्द विलोम यह भी सही है। सी कह रहा है प्रत्यक्ष का परोक्ष, यह भी सही है, इसमें गलत यही डी है। ओके, अगला प्रश्न है सामिष का विलोम है तो सामिष का विलोम निरामिष होता है, इसका सही आंसर ए होगा। ओके, अभी हम लोग ऊपर के प्रश्नों में डिस्कस किए हैं। मानसिक बी करा है, मानसिक यह नहीं होगा, सी करा है अमानसिक यह भी नहीं होगा, ऑप्शन डी करा है तामसिक यह भी सही नहीं होगा। अगला प्रश्न कह रहा है, प्रश्न संख्या एक सौ पचासी, निरामिष का विलोम है, निरामिष का विलोम आमिष, इसका सही आंसर बी होगा। अभी हम लोग ऊपर के प्रश्नों में डिस्कस किए हैं। मानसिक नहीं होगा, मांसाहारी नहीं होगा, डी कह रहा शाकाहारी भी नहीं होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ छियासी, इप्सित शब्द का विलोम है, इप्सित शब्द का विलोम क्या होगा? तो ऑप्शन ए करा अनिप्सित, ऑप्शन बी अभि अभिषिप्त, ऑप्शन सी कह रहा है अधिपसिप्त, ऑप्शन डी कह रहा है कुत्सित। ओके, तो इसका सही आंसर ए होगा, अनिप्सित होगा। इप्सित का अनिप्सित ही होता है, इसका सही आंसर ए होगा। इसकी व्याख्या भी हम लोग देख लेते हैं। इप्सित शब्द का विलोम अनिप्सित होता है, अभिषिप्त और अधिसिप्त तथा कुत्सित इस संदर्भ में सही नहीं है। ओके, कुछ शब्द विलोम दिए गए हैं, इनको भी देख लेते हैं। शब्द और विलोम, ईहा का अनीहा, स्पीह का निष्पीह, निंद्य का वंद्य। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ सत्तासी, इप्सित का विलोम। प्रश्न अभी हम लोग ऊपर देखे हैं, अनिप्सित होता है, तो इसका सही आंसर बी होगा। रिपीट है प्रश्न, आर ओ ARO 2014 में पूछा गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ अट्ठासी, स्वजाति का विलोम है, तो स्वजाति का विलोम क्या होता है? विजाति होता है। ऑप्शन ए करा अजाति, यह नहीं होगा। ऑप्शन बी कुजाति, यह भी नहीं होगा। ऑप्शन सी सुजाति, यह भी नहीं होगा। इसका सही आंसर होगा डी, विजाति होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ नवासी, उन्मूलन का विलोम है। उन्मूलन का विलोम ऑप्शन ए आमूलन, ऑप्शन बी निमीलन, ऑप्शन सी समूलन, ऑप्शन डी रोपण। इसका सही आंसर डी होगा रोपण। उन्मूलन का विलोम रोपण होता है। यहाँ पर कुछ शब्द विलोम दिए गए हैं, इनको भी हम लोग देख लेते हैं। उन्मेष का निमेष होता है, प्रस्फुटन का संकुचन होता है, विश्लेषण का संश्लेषण होता है, अवमूल्यन का अधिमूल्यन होता है।
अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 190, निम्नलिखित में से उन्मूलन का सही विलोम है। अभी ऊपर के प्रश्नों में हम लोग डिस्कस किए हैं, उन्मूलन का रोपण होता है, इसका सही आंसर होगा डी। और ऑप्शन ए करा अवरुद्ध, अवरुद्ध नहीं होगा, ऑप्शन बी निर्माण यह भी नहीं होगा, ऑप्शन सी समृद्धि यह भी नहीं होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ इक्यानवे, उन्मीलन का विलोम शब्द है। तो उन्मीलन का विलोम शब्द है क्या होगा? ऑप्शन ए है अवमिलन, ऑप्शन बी सुमेलन, ऑप्शन डी अनुमिलन, ऑप्शन डी निमिलन। इसका सही आंसर होगा डी, निमिलन होता है। उन्मीलन का विलोम निमिलन होता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ बानवे, उन्मीलन का विलोम शब्द है। तो अभी हम लोग ऊपर के प्रश्नों में देखें, इसका सही आंसर होगा बी, निमिलन। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ तिरानवे, अमित शब्द का, अमित शब्द का विलोम है। अमित शब्द का विलोम क्या होगा? ऑप्शन ए है सुमित, ऑप्शन बी कुमित, ऑप्शन सी परिमित, ऑप्शन डी दुर्मित। इसका सही आंसर होगा सी, परिमित होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ चौरानवे, धनी का विलोम शब्द है। धनी का निर्धन होता है, क्योंकि यह बड़ा ही पॉपुलर शब्द है, शब्द विलोम का। धनी का निर्धन, निर्धन का धनी, इसमें सही आंसर डी होगा। धनहीन यह नहीं होगा, अधीन यह भी नहीं होगा, अधनी यह भी नहीं होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ पंचानवे, अधिकृत शब्द का विलोम है। अधिकृत शब्द का विलोम ऑप्शन ए है अनाधिकृत, ऑप्शन बी अनधिकृत, ऑप्शन सी अनाधिकारिक, ऑप्शन डी कह रहा है प्राधिकृत। इसका सही आंसर बी होगा, अनधिकृत होगा। यहाँ पर कुछ शब्द विलोम भी दिए गए हैं, इसको भी देख लेते हैं, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अधिष्ठित का अनधिष्ठित होता है, अधिकार का अनअधिकार होता है, अनाधिकार नहीं होता है। अनाधिकार दे करके कभी शुद्धि अशुद्धि में गलत करा देता है, वर्तनी शुद्धिया में। साधिकार का निरधिकार होता है। ओके, अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ छियानवे, अनुलोम शब्द का विलोम है। तो अनुलोम शब्द का विलोम ऑप्शन ए सुलोम, ऑप्शन बी प्रतिलोम, ऑप्शन सी अनमोल, ऑप्शन डी अवलोम। इसका सही आंसर बी होगा, प्रतिलोम होता है। अनुलोम शब्द का विलोम प्रतिलोम होता है।
यहाँ पर कुछ पर्यायवाची शब्द दिए गए, इनको भी देख लेते हैं। प्रयास का विपर्यास होता है, अनुक्रम का अपक्रम होता है, अका अकारादि का अकारांत होता है, आरोह का अवरोह होता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ संतानवे, परिश्रम का विलोम है। परिश्रम का विश्राम होता है। ऑप्शन ए कह रहा है आश्रम, यह नहीं होगा। ऑप्शन बी विश्रम, यह भी नहीं होगा। ऑप्शन सी यह विश्राम, यही सही होगा। ऑप्शन डी विश्रांत, यह भी सही नहीं होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ अंठानवे, अलभ्य का विलोम शब्द है। अलभ्य का विलोम शब्द ऑप्शन ए सुगम, ऑप्शन बी सहज, ऑप्शन सी सरल एंड ऑप्शन डी लभ्य। इसका सही आंसर होगा डी लभ्य। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या एक सौ निन्यानवे, गौरव का विलोम शब्द है। ऑप्शन ए लाघव, ऑप्शन बी लघुत्व, ऑप्शन सी लघुता, ऑप्शन डी लघुत्तम। इसका सही आंसर होगा ए, गौरव का लाघव होता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या दो सौ। प्रश्न है, गौरव का विलोम शब्द है। अभी हम लोगों ने ऊपर के प्रश्नों में डिस्कस किया है, इसका सही आंसर होगा ए लाघव, गौरव का लाघव। ऑप्शन बी है सौरव, ये नहीं होगा। ऑप्शन सी है लज्जा, यह भी नहीं होगा। ऑप्शन डी है अपमान, यह भी नहीं होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या दो सौ एक, गमन का विलोम शब्द है। गमन का विलोम ऑप्शन ए निर्गम, ऑप्शन बी गमनागमन, ऑप्शन सी आगमन, ऑप्शन डी प्रत्यागमन। इसका सही आंसर होगा सी आगमन, गमन का आगमन होता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 202, निम्नलिखित विलोम युग्मों में एक शब्द युग्म शुद्ध नहीं है। तो जो शुद्ध नहीं है उसको हम लोगों को देखना है। ऑप्शन ए है आयात निर्यात, यह तो सही है, आयात का निर्यात होता है। ऑप्शन बी कह रहा है पाप पुण्य, यह भी सही है, पाप का पुण्य होता है, पुण्य का पाप होता है। ऑप्शन सी बद्ध का मुक्ति, यह भी सही है, मुक्त का बंध होता है या बद्ध का मुक्त होता है। ऑप्शन डी है नूतन सनातन, यही सही नहीं होगा, डी सही नहीं है। ओके, इसका सही आंसर होगा डी, शुद्ध नहीं है, इसका डी सही होगा।
यहाँ पर व्याख्या भी हम लोग देख लेते हैं। नूतन का विलोम पुरातन होता है, शेष युग्म सही है। यहाँ पर शब्द विलोम दिया गया है, प्राचीन का अर्वाचीन, पुरातन का अधुनातन, आद्य का अंत्य, पूर्वतन का नूतन, कालातीत का अनतीत। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 203, निम्नलिखित में एक निर्भीक का विलोम नहीं है। एक निर्भीक का विलोम नहीं है। ओके, ऑप्शन ए साहसी, ऑप्शन बी साहसिक, ऑप्शन सी कातर, ऑप्शन डी कायर। तो विलोम नहीं है निर्भीक का, तो निर्भीक का विलोम इसमें सही आंसर तो निर्भीक का साहसी कौन नहीं है, तो साहसी नहीं होगा, साहसिक भी दिया यह भी नहीं होगा। इसका मतलब इसका सही आंसर जो है ये भी होगा, बी भी, यह दोनों नहीं होगा। निर्भीक का विलोम नहीं है कह रहा है। कातर और कायर यह तो होगा। इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं हम लोग, इस तरह के प्रश्न पूछ दिया जाता है कभी-कभी। निर्भीक का विलोम न तो साहसी होगा और न साहसिक होगा, ये भी दोनों विकल्प सही है। ओके, इस तरह के प्रश्न कभी-कभी आयोग के द्वारा पूछ दिया जाता है, बाद में संशोधन करते हैं या फिर क्वेश्चंस को वापस ले लेते हैं। अगला प्रश्न है निंदा, निंदा का विलोम होगा। ऑप्शन ए स्तुति, ऑप्शन बी संस्तुति, ऑप्शन सी संवेदना एंड आंसर ऑप्शन डी स्तवन। ओके, इसका सही आंसर ए होगा, निंदा का स्तुति होता है। तो यह हम लोग जो शब्द विलोम के इस सेशन में प्रश्न संख्या 204 तक देख लिए। इसके बाद अगले सेशन में इसके आगे के प्रश्नों पर हम लोग डिस्कस करते हैं। ओके।